प्यारे बच्चों आईए अब हम दूसरी जदूल का मुटाला करते हैं और सीखते हैं कि मालूमात किस तरह से मुरत्ब की जाती है यहां पर मिठाई और मिठाईयों के नाम अलग-अलग मिठाईया दी गई है यासमीन ने अपने दोस्तों और सहलियों से उनकी सबसे पसंदि मिठाई के बारे में पूछा और जदूल में शुमारायती नशन बनाएं यहां पर नशन बनाएं उन्हें गिनकर तादाद लिखो और नीचे दीवे सवालों के जवाब लिखो तो यहां पर देखिए मिठाईयों के नाम है दीवे यहां कुल मिठाईया तीन है और दूसरी पसंद है उनकी पसंदीता मिठाई लड़्टू है एक दो तीन चार तो हम यहां लिखेंगे चार इसी तरह से पेड़ा पेड़ा किन किन बच्चों कितने बच्चों को पसंद है यहां हम गिनें के तादाद शुमेरती नशान के दरिए से एक दो तीन चार पांच छे साथ यह इनको गिनना है हमें और फिर उनकी तादाद दिखना है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नव दस ग्यारा यह कुल तलबा है ग्यारा इनको बर्फी पसंद है और इसके बाद दूसरी कोई मिठाई दूसरी कोई मिठाई इसको यह पसंद करने और बच्चे है तीन तो इस तरह से हम इसमें गिनकर लिखेंगे और इसमें सवाल दिया है तलबा को कौन सी मिठाई सबसे ज्यादा पसंद है अब देखिए यहाँ पर बर्फी इसके नशाना ज्यादा बने भी इतकी तादा तलबा की ज्यादा है तो जवाब आएंगा बर्फी इसके बाद पसंद करने वाले तलबा की तादा लड़ू पसंद करने वाले तलबा की तादा से कितनी ज्यादा है पेड़े जो पसंद करने वाले बच्चे है उनके लड़ू जो पसंद करने वाले है उनसे कितनी ज्यादा है यह पूछी गए तो इसमें तफरीक का अमल करेंगे हम यान असलाम वालियो